नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके और हमारे YouTube चैनल में। आज के इस YouTube वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कैसे हम अपनी गर्दन का कालापन हटा सकते हैं घर बैठे कुछ आसान से gharelu nuskhe आजमा के। आमतौर पे गर्दन का कालापन वजह होता है या तो हम उस एरिया की सफाई नहीं रख पाते हैं या फिर हमारी त्वचा सूरज से बहुत ज़्यादा कांटेक्ट में रहती है। कई बार मोटापा, फंगल इन्फेक्शन हो जाना, एजिंग, डायबिटीज़ या हार्मोनल इम्बैलेंस होना, ये कुछ आम वजह होती है जिस वजह से हमारी गर्दन पे कालापन आ जाता है। देखते हैं कि गर्दन का कालापन हम कैसे हटा सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप प्लीज़ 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 हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, सब्सक्राइब के बटन पे क्लिक करके और बेल के आइकन पे क्लिक कर दें ताकि आप हमारे चैनल की नोटिफिकेशन और वीडियो की जानकारी पा सकें, वो भी बिल्कुल फ्री में। घरेलू नुस्खों में आपको लेना है टोमेटो पल्प यानी टमाटर का गूदा और शहद। हम टमाटर के गूदे को इसलिए ले रहे हैं क्योंकि टमाटर हमारे स्किन के पीएच को बैलेंस करता है, हमारी स्किन को रिपेयर करता है और हमारी स्किन के कालेपन को दूर करता है। इस टोमेटो पल्प में हमें आधा चम्मच शहद इस्तेमाल करना है। शहद का इस्तेमाल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम शहद के अंदर नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट्स को पाते हैं जो कि हमारे स्किन को रिपेयर करने में बहुत ही कारगर साबित होता है। इन दोनों के मिश्रण को आप 20 मिनट के लिए अपनी गर्दन पे लगा लीजिए और लगाने के बाद आप इसे धो लीजिए। धोने के बाद आप देखेंगे कि आपकी गर्दन में पहले से कालापन कम हो चुका है। आपको इस्तेमाल करना है ओट्स के पाउडर का और रॉ मिल्क का। ओट्स के पाउडर को एक चम्मच लीजिए और दो चम्मच रॉ मिल्क को लीजिए। इन दोनों का मिश्रण बना लीजिए और मिश्रण बनाने के बाद इसे स्क्रब के तौर पे इस्तेमाल करिए। अपनी उंगलियों की मदद से अपने गर्दन के काले हिस्से पे इसे घुमाइए और 10 से 15 मिनट इसे स्क्रब करने के बाद धो लीजिए। हम ओट्स का इस्तेमाल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ओट्स के अंदर अमाइनो एसिड होता है जो कि हमारी त्वचा को काले से हल्का करने में मदद करता है, यानी कि कालेपन को कम करता है। हम रॉ मिल्क का इस्तेमाल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि रॉ मिल्क के अंदर लैक्टिक एसिड मौजूद होता है। ये लैक्टिक एसिड हमारी त्वचा पे जमी हुई डेड स्किन को हटाने का काम करता है और हमारी त्वचा को एक नई रंगत प्रदान करता है। खीरा और नींबू का रस, ये बहुत ही कारगर होता है त्वचा के कालेपन को हटाने के लिए। आपको एक खीरा लेना है और उसे ग्रेट कर देना है, यानी कि उसे घिस लेना है और आपको नींबू का रस लेना है। आपको इन दोनों का एक मिश्रण तैयार करके अपनी त्वचा पे लगाना है। आप चाहें तो एक रुई की मदद से अपने कालेपन पे, अपनी गर्दन पे इसे लगा सकते हैं और लगा के आपको 15 से 20 मिनट तक छोड़ देना है। 15 से 20 मिनट बाद आप इस मिश्रण को अपनी गर्दन से हटा लीजिए। हम खीरे का प्रयोग कर रहे हैं क्योंकि खीरे के अंदर एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होते हैं और ये खीरा विटामिन सी से भरपूर होता है। खीरा हमारे त्वचा के कालेपन को कम करने में बहुत ही मददगार साबित होता है और नींबू के अंदर मौजूद सिट्रिक एसिड हमारी त्वचा के कालेपन को हटाता है। ये कुदरती लाइटनिंग एजेंट होता है जो कि हमारी त्वचा को निखार देता है और ये हमारी त्वचा के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। इसलिए हम खीरे को और नींबू के रस को प्रयोग करते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारे वीडियो पसंद आए होंगे। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आयुर्वेदिक और घरेलू नुस्खों की जानकारी मिलती रहे। हम यहाँ पर रोज़ एक नई होम रेमेडी लेके आते हैं। आपका अगर कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। साथ में हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें।